अच्छा भाई दोस्तों, कल हमने बात की थी कि बच्चों को अपनी हदों का नहीं पता है और उन्हें इतनी समझ भी नहीं है कि कौन सी चीज़ कब कहाँ क्यों करनी है। तो उसी संदर्भ में आज का सेकंड लाइफ लेसन बच्चों के लिए, ये वीडियो माँ बाप के लिए। तो बच्चों का जो है कि they treat everything as a temporary ना, उन्हें मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि जो मैंने नोटिस किया है, टोडलर्स की बात कर रहा हूँ मैं, कि अगर एक चीज़ से मतलब आप अगर ध्यान हटाना चाहते हो उनका तो दूसरी चीज़ दे दो, दूसरी चीज़ से हटाना चाहते हो तीसरी चीज़ दे दो और चौथी दे दो। मतलब बच्चों को मैंने अक्सर देखा है कि ये भी लेना है वो भी लेना है, और अगर ठीक है वो चीज़ नहीं मिल रही उसको दूसरी चीज़ दे दो, उस पर तुरंत जाके खुश हो जाता है। और मतलब एक टाइम पे नाराज़ होगा जब वो चीज़ छीन लोगे, लेकिन दूसरी चीज़ मिलते ही वो खुश हो जाता है। So they don't have those attachments and same you can apply in your life. Small suggestion from my side कि अगर आप ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हैं ना, so don't keep so much attachment with so many peoples. Definitely there are few peoples in your life that matters a lot for you, and समय के साथ attachments आ जाती हैं, बट धीरे धीरे आपको ये समझ आ जानी चाहिए, जो बोलते हैं ना मोह मोह के धागे, तो ये मोह माया का खेल है, थोड़ा सा उठना पड़ेगा इस चीज़ों से। और जब तक मोह से बाहर नहीं निकलोगे ना तब तक ज़िंदगी में कुछ हासिल भी नहीं कर पाओगे। अक्सर मैंने देखा है ज़िंदगी में, एक छोटे से गांव से उठा हूँ और आज मुंबई में बैठ के आप लोगों के सामने कुछ बातें बोल रहा हूँ, तो कुछ चीज़ें देखी होंगी और बहुत लोगों से मिला हूँ, बहुत लोगों के विचार सुने हैं, देखे हैं, तो ये चीज़ समझ में आई है कि आपको अगर ज़िंदगी में कुछ हासिल करना है ना, सबसे पहले आपको खुद का मी टाइम निकालना पड़ेगा। दूसरा फिर वो जो थिंकिंग सेशन आता है वो आपको करना पड़ेगा। Third one, what you want to achieve. Fourth one, your action plan, how you will achieve that thing, and fifth one, implement those things. और इन चीज़ों से आप तभी कर पाएंगे जब आप लोगों की मतलब महफिलों से थोड़ा सा उठेंगे, टाइम निकालेंगे, महफिलों में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जो चुगली चपाटी है उससे ऊपर उठेंगे, बैक बाइटिंग, और मतलब जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हैं ना, उन चीज़ों से ऊपर उठने के बाद ही you can achieve anything. तो ये एक छोटा सा लाइफ लेसन है जो मुझे लगा कि मैंने बच्चों में नोटिस किया, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो आपको ऐसा कुछ लगा हो या बच्चों से कोई और लाइफ लेसन आप लोगों ने लिया हो जो आप सीख सकते हैं, साझा कर सकते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे लिख के बताइएगा। और जुड़े रहिएगा डेली वीडियोस के लिए, ऐसी वीडियोस आती रहेंगी। And stay happy, stay healthy, no sorrow, until tomorrow. खुश रहो औरों को खुश रखो। जय हिंद, जय भारत।